इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जो CSI file download करने में जो issue आ रहा था, जो e-filing portal से, वो resolve हो गया, उसको हम लोग देखेंगे, असानी से कैसे हम लोग download करते हैं, CSI file क्या होता है, कि जो भी आप चलान, आप deposit करवाए हैं, तो आपको TDS, TCS का जब आप return डालिएगा, तो उ income tax portal से, TAN से login करने के बाद, हम लोग CSI file कैसे download करते हैं, तो हम लोग को कहा जाना है, e-file में जाना है, e-pay tax में जाने के बाद आपको देखें, यहाँ पे payment history में जाएगा, payment history में जाने के बाद, यहाँ पे आपको filter करना है, filter करने में आपको दो चीज select नहीं करना है, assessment tier मत क आपको क्या करना है, from date करना है, तो सब्सक्राइब करना है, जुलाइ, अगस्ट में deposit करवाए होंगे, तो हम लोग को क्या करना है, अगस्ट चूज कर लेना है, let's suppose 1 अगस्ट, ठीक है, और कब तक गया होगा, अगस्ट, सेप्टमब, अक्टूबर, सॉरी, जुलाइ, अग हो जाएगा, अगर हम यहाँ पे, let's suppose, अगर इस फिल्टर में हम, यहाँ पे assessment year, चूज कर लेते हैं, ठीक है, assessment year, mode of payment, चूज कर लेते हैं, और तब फिल्टर लगाते हैं, देखे, क्या इस्ट होएगा, यह आपका क्या होगा, डिसेबल हो गया, देख पार है, यहाँ पे download और फिर से आप जो date है, उसको सही से चूज करिए, सिर्फ date चूज करिए, कब से कब तक आपको चलान जो हो, deposit करो, मतलब download करना है, उस तरह से आपको, 7th of October, ठीक है, यह कर लिए, फिल्टर लगाईए, तब देखे, आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, download करने का option मिल जाएगा payment history में आने के बाद है, payment history में आने के बाद, आपको यहाँ पे filter लगाना है, आने के बाद देखे, आने के बाद देखे, आपके समनी यह tab enabled हो गया, इसको download कर लिजी, download हो गया, तो इस तरह से यह problem था, यह solve हो गया, thank you so much.